Welcome to electrical department. Wipro की तरफ से recruitment निकल कर आ रही है फॉर 2024, जहां पर Fresher अप्लाई कर सकते हैं, किसी प्रकार का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है। कंपनी आपको सीटीसी प्रोवाइड कर रही है 4.3 लाख पर एनम का। इसमें डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनी और ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनी की पोस्ट के लिए वैकेंसी है, जिसमें डिप्लोमा, आईटीआई और डिग्री के Fresher कैंडिडेट एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। प्राइवेट कंपनी है तो कोई भी अप्लाई फीस नहीं है, लेकिन अगर आपसे कोई अप्लाई फीस मांगता है प्राइवेट कंपनी के नाम पर तो आप समझ जाइए कि वो फ्रॉड है। तो क्या इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा, कैसे अप्लाई करना है, सारा कुछ इस वीडियो में हम बताएंगे। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एवं TELEGRAM भी ज्वाइन कर लीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वैकेंसी निकाली गई है wipro की तरफ से, नौकरी डॉट कॉम पर ये वैकेंसी पोस्ट की गई है। इस वैकेंसी को आप चेक कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। देखिए नौकरी डॉट कॉम पर काफ़ी वैकेंसीज पोस्ट की जाती हैं, तो कौन सा सही है कौन सा उसमें फ्रॉड है उसको जानने के लिए सबसे पहला इसमें ये होता है कि आप लोग यहाँ पर लोगो देख लीजिए। अगर कंपनी का लोगो सही है तो वैकेंसी जेन्युइन है। तो देख सकते हैं यहाँ पर wipro पारी की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है। एक्सपीरियंस की बात करें तो किसी प्रकार का कोई एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है, लेकिन अगर आपके पास टू ईयर का एक्सपीरियंस है तब भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी इसमें not disclose नहीं लिखा गया है, लेकिन आपको बता दें पिछला जो इसका recruitment आया था उसमें सैलरी लिखा गया था 4.3 लाख पर एनम का सीटीसी आपको देखने को मिलेगा। ये वैकेंसी बिल्कुल लेटेस्ट है तो शॉर्टलिस्टेड होने का चांस ज़्यादा है, आप लोग समय रहते इसमें अप्लाई कर दीजिएगा। टोटल 50 वैकेंसी निकाली गई है और इसमें अभी तक 225 कैंडिडेट अप्लाई भी कर चुके हैं। जॉब लोकेशन की बात करें तो तमिलनाडु चेन्नई में आपको जॉब लोकेशन देखने को मिल जाएगा। आपको बता दें इस चैनल से एक स्टूडेंट है, उन्होंने आज के डेट में मुझे मैसेज किया है कि वो wipro कंपनी में, इसी कंपनी में सिलेक्ट हुए हैं। तो इसके आगे का क्या प्रोसेस होगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, इंटरव्यू में कहाँ से क्वेश्चन आए थे, असेसमेंट डिटेल सारा कुछ आपको हम बता देंगे उनको, उनसे जानकारी लेके। तो आप लोग इसमें अप्लाई कर दीजिएगा, आगे के प्रोसेस के लिए आपको हम गाइड कर देंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं एक्सपीरियंस में जीरो टू टू मेंशन किया गया है, यानी कि एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है। और जो आपका इसमें पोस्ट होगा, चूँकि ये Fresher के लिए वैकेंसी है तो आपको ट्रेनिंग का पोस्ट होगा, लेकिन यहाँ पर इसी पोस्ट का नाम इन्होंने दिया है टेक्नीशियन या फिर on site support engineer. Qualification की बात कर लेते हैं कौन कौन अप्लाई कर सकता है। तो अगर आपने डिप्लो आईटीआई किया है इलेक्ट्रीशियन ट्रेड्स या फिर इलेक्ट्रिकल से तो आप इसमें एलिजिबल होंगे। डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच के कैंडिडेट एलिजिबल होंगे। क्योंकि ये रोबोटिक्स से संबंधित ये कंपनी है ऑटोमेशन से, तो इसमें इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स वालों को ज़्यादा प्रेफरेंस मिलेगा। और इसके बाद बीएससी इलेक्ट्रॉनिक्स वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जॉब लोकेशन की बात हमने बता दिया आपको, चेन्नई में आपका जॉब लोकेशन होगा और आपका जो कंपनी होगा वो leading industry in industrial automation. तो आप समझ सकते हैं इस समय ऑटोमेशन का क्या कितना ज़्यादा रोल है। तो इसमें आपका जो वर्क होगा इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन में वर्क देखने को मिल जाएगा। रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पर दिया गया है ऑन साइट सपोर्ट इंजीनियर का पोस्ट होगा आपको, continuous support for machine service. तो इस प्रकार से कुछ आपका इसमें जॉब रोल होने वाला है।
देख सकते हैं फुल टाइम परमानेंट जॉब है, कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब नहीं है, तो आप लोग इसमें अप्लाई कर दीजिएगा। चलिए एक बार हम इसके सिलेक्शन प्रोसेस की बात कर लेते हैं। जो कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं उनसे मतलब कि ये सारा जानकारी मिला है। देखिए इसमें सबसे पहले आप अप्लाई करेंगे, आपका प्रोफाइल शॉर्टलिस्ट होगा, आपका रिज्यूम शॉर्टलिस्ट होगा, आपके पास मेल आएगा कि आप शॉर्टलिस्ट किए गए हैं wipro पारी की तरफ से। और इसमें जो आपका होगा पहले असेसमेंट होगा, असेसमेंट होने के बाद आपका इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू ऑनलाइन भी होता है, ऑनलाइन ही होता है और असेसमेंट भी ऑनलाइन ही होता है। इसके बाद आपके पास ऑफर लेटर प्रोवाइड किया जाता है। इसमें एक ही इशू है कि आपको ऑफर लेटर वो आ, मतलब कि जब आप वहाँ पर जाएंगे लोकेशन पर तो वहाँ पर आपको ऑफर लेटर प्रोवाइड करेंगे, लेकिन जो सैलरी स्ट्रक्चर है वो आपको मेल पर सेंड कर देते हैं। तो कुछ इस प्रकार से इसमें आपको अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप लोग अप्लाई कर दीजिएगा, या फिर यहाँ पर हम एचआर का ईमेल आईडी आपको सेंड कर देंगे, वहाँ पर भी आप अपना जो रिज्यूम है उनको भेज सकते हैं इस पोस्ट के लिए। और रिज्यूम कैसे भेजना है ये आपको हम पहले ही बता चुके हैं। बाकी नौकरी डॉट कॉम पर अपना प्रोफाइल जब बनाएंगे तो वहाँ पर रिज्यूम अटैच किया जाता है, तो वहाँ पर भी रिज्यूम अटैच करके आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एक नेक्स्ट वैकेंसी है, इसी में निकाली गई है wipro पारी की तरफ से, चलिए उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो इसमें देख सकते हैं, इसमें भी वैकेंसी जो है Fresher के लिए ही है। तीन दिन पहले ये वैकेंसी पोस्ट की गई थी और 250 वैकेंसीज निकाली गई थी और इसमें चार हज़ार सात सौ अठहत्तर कैंडिडेट अप्लाई कर चुके हैं। ठीक है, कुछ लोगों के पास मेल भी आया है, उनका असेसमेंट भी हो चुका है, कुछ लोग इसमें सेलेक्ट भी हुए हैं। ठीक है, अभी आपको इसका सैलरी स्ट्रक्चर क्या है, जो ऑफर लेटर है वो हम TELEGRAM पर आपको प्रोवाइड कर देंगे, आप लोग देख लीजिएगा। इसमें भी ऑन साइट सर्विस इंजीनियर की पोस्ट है, इसमें आपका जो रोल होगा वो दिया गया है, day to day update and handling team responsible for mechatronics engineering installation and commissioning, इस प्रकार से आपका जॉब रोल होगा। और जॉब रिक्वायरमेंट इसमें दिया गया है, डिप्लोमा और डिग्री अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, क्वालिफिकेशन बताया गया है diploma mechatronics, electronics, electronics and telecommunication. इसमें इलेक्ट्रिकल वाले नहीं हैं, तो अगर आप mechatronics, electronics, electronics and telecommunication के स्टूडेंट हैं तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। ठीक है, की स्किल की बात करें कि स्किल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आप अपने रिज्यूम में अगर ये स्किल्स ऐड करते हैं और इनके बारे में जानकारी रखते हैं तो आपका प्रोफाइल को शॉर्टलिस्ट होने का चांस ज़्यादा होगा। स्किल की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं service engineering, on site support, site support, after sale service, service engineering, इस प्रकार के जो स्किल्स हैं अपने रिज्यूमे में ऐड कर सकते हैं आप। लेकिन ऐड करने से पहले आपके पास इन चीज़ों का नॉलेज भी होना चाहिए ताकि इंटरव्यू में आपके रिज्यूम से क्वेश्चंस पूछे जाएँ तो आप आसानी से बता सकें। ठीक है, बाकी आप इनके ऑफिशियल साइट पर देख सकते हैं, इनके लिंक्डइन पेज पर जाकर सारा कुछ कंपनी के बारे में डिटेल चेक कर सकते हैं। तो आप लोग अप्लाई इसमें कर दीजिएगा, आगे के प्रोसेस के लिए हम गाइड कर देंगे। TELEGRAM चैनल ज्वाइन कर लीजिए। तो आज की इस वीडियो में केवल इतना ही, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।